बांग्लादेश में सोमवार यानी कि 5 अगस्त को बड़ा घटनाक्रम देखने को मिला। हिंसक विरोध प्रदर्शन के बीच पूर्व प्रधानमंत्री शेख हसीना ने इस्तीफा दे दिया। कुछ ही देर में देश छोड़कर उन्हें निकलना पड़ा और वो बांग्लादेश छोड़कर भारत आ गई। इस बीच सवाल उठ रहा है कि बांग्लादेश में शेख हसीना की सरकार का तख्तापलट किसने किया। ये सवाल हर किसी की जुबान पर है। कोई इसके पीछे पाकिस्तान तो कोई अमेरिका को बता रहा है तो कोई कुछ और। लेकिन शेख हसीना को बांग्लादेश की सत्ता से हटाने के पीछे सबसे बड़ा हाथ स्टूडेंट लीडर नाहिद इस्लाम का है, जिसके बारे में कुछ ही लोगों को पता है। तो आइए जानते हैं कि कौन है नाहिद इस्लाम। ये तो आप सभी जानते हैं कि बांग्लादेश में विरोध प्रदर्शन और हिंसा की मुख्य वजह सरकारी नौकरी में आरक्षण को लेकर है। छात्रों ने स्वतंत्रता सेनानियों के परिवारों के लिए 30% कोटा को समाप्त करने की मांग को लेकर शेख हसीना की सरकार के खिलाफ व्यापक विरोध किया। आरक्षण की आग में जलते बांग्लादेश में नाहिद इस्लाम वो चेहरा बने जिन्होंने पूरे आंदोलन का नेतृत्व किया और शेख हसीना की सत्ता को जड़ से उखाड़ फेंका। हालांकि इस छात्र आंदोलन के 156 संयोजक और हैं। नाहिद इस्लाम ने 4 अगस्त से पूर्ण असहयोग आंदोलन का ऐलान किया था, जिसमें शेख हसीना और उनके मंत्रिमंडल के इस्तीफे की मांग की गई थी। इसके साथ ही नाहिद इस्लाम ने ही आरक्षण विरोधी छात्र आंदोलन के कन्वेनरों से बातचीत के लिए पीएम शेख हसीना के न्योते को ठुकरा दिया था। इस दौरान नाहिद ने कहा था कि
আমরা আজকে এক দফার দাবিতে আজকে এখানে হাজির হয়েছি এবং আমরা জীবনের নিরাপত্তা, বাংলাদেশের মানুষের জীবনের নিরাপত্তা, সমাজের ন্যায় বিচার প্রতিষ্ঠার জন্য আমরা এক দফার সিদ্ধান্তে উপনীত হয়েছি। এই সরকার কোনোভাবেই আর এক মিনিটও ক্ষমতায় থাকার শেখ হাসিনা বলেছে গণভবনের দরজা খোলা আছে। আমরা আমরা সাধুবাদ জানাই যে তিনি আগেই বুঝতে পেরেছেন যে গণভবনের দরজা খোলা।
देश में इमरजेंसी या कर्फ्यू कोई बांग्लादेशी स्वीकार नहीं करेगा और ना ही हम कोई बातचीत करने को तैयार हैं। नाहिद इस्लाम ढाका यूनिवर्सिटी के एक छात्र हैं। उनके नेतृत्व में ही बांग्लादेश में युवाओं ने शेख हसीना सरकार के खिलाफ जमकर प्रदर्शन किया।
इस आंदोलन में दस हजार से ज्यादा लोग शामिल हुए। नाहिद इस्लाम को 19 जुलाई 2024 की आधी रात को सबूज बाग से कम से कम 25 लोगों ने उठाया था। इस दौरान उसकी आंखों पर पट्टी बांधी और एक कमरे में ले गए। आरोप है कि इस दौरान नाहिद से छात्र आंदोलन के बारे में पूछताछ की गई और उसे प्रताड़ित भी किया गया था। बताया जा रहा है कि बांग्लादेश में शिक्षा प्रणाली में सुधार की मांग को लेकर साल 2018 में नाहिद इस्लाम ने एक ऑनलाइन अभियान चलाया था। इस अभियान को एक लाख से ज्यादा लोगों ने समर्थन दिया था। इसके बाद साल 2020 में उन्होंने सरकार की आर्थिक नीतियों के खिलाफ एक वीडियो जारी किया जो पूरे देश में वायरल हुआ था। नाहिद इस्लाम का जन्म एक सामान्य परिवार में हुआ था। यूनिवर्सिटी में पढ़ाई के दौरान ही राजनीति में नाहिद को रुचि हुई। इसके बाद वो सोशल मीडिया के जरिए सरकार की नीतियों और काम की आलोचना करने लगे। देखते ही देखते उनके विचारों ने लोगों का ध्यान उनकी तरफ खींचा और वो एक युवा नेता के तौर पर उभर कर सामने आए। फिलहाल नाहिद इस्लाम ढाका विश्वविद्यालय में समाज शास्त्र की पढ़ाई कर रहे हैं। इसके साथ ही नाहिद को मानवाधिकार एक्टिविस्ट के तौर पर भी जाना जाता है। नाहिद इस्लाम छात्र संगठन स्टूडेंट अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन के कोऑर्डिनेटर भी हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही।